हेलो फ्रेंड्स, ये है सोनाटा के लिए यंग जनरेशन में एक सबसे खूबसूरत वॉच, फुली वाटरप्रूफ वॉच है, थर्टी मीटर वाटर रेसिस्टेंट है, वन ईयर की वारंटी है इस वॉच की। और आज हम इसकी टाइम कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे चार इसके पुश बटन दिए हुए हैं, ए बी सी डी। अब इन चारों बटन का क्या फंक्शन है वो भी मैं आपको बता दूंगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं, ए बटन से आपको अलार्म का विजिबल होता है जो कि नाइट विजन होता है, मॉर्निंग टाइम पे ये विजिबल नहीं होता। अब बात करते हैं टाइम कॉन्फ़िगरेशंस की। मोड बटन को आप तीन बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड ब्लिंक हो रहे हैं। यहाँ से आपने डी और सी बटन के माध्यम से टाइम कॉन्फ़िगरेशंस करनी है। डी बटन को एक बार प्रेस करेंगे तो आवर्स की सेटिंग ब्लिंक हो रही है। आवर्स के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं एच विजिबल हो रहा है, यानी ये 12 आवर्स से अबव 24 आवर सेटिंग्स में है। अब हमें इसे नॉर्मल सेटिंग में लेके जाना है, यानी ए एम पी एम में लेके जाना है, तो सी बटन के माध्यम से आप इसे ए एम पी एम में शिफ्ट करेंगे। 13 यानी एक P M, one P M, one P M में यहाँ पे कर दिया। अब उसके बाद आता है मिनट्स। तो मिनट्स मेरे करंट जो हैं वो 140 है, यानी 40 मिनट्स हैं, तो मैं इसे डी बटन से मिनट्स पे शिफ्ट हो जाता हूँ और सी बटन के माध्यम से 42 की जगह पे 40 कर देता हूँ। यहाँ पे मैं 40 कर रहा हूँ। ये देखिए सी बटन को मैंने कंटिन्यूसली प्रेस किया। अगर आपको थोड़ा सा ही चेंज करना है तो बार बार इसे प्रेस करेंगे। ये 41 हो गया, तो 40 कर देते हैं एक बार। ये देखिए यहाँ पे 40 हो गया। इसके बाद आती है बात, ये है मंथ। मंथ मेरा ग्यारहवां महीना ही है, तो मैं यहाँ पे फिर से एक बार आपको दिखाने के लिए 11 कर देता हूँ। सी बटन के माध्यम से आपने इसे 11 शिफ्ट करना है। अब आता है डेट। डेट जो मेरी करंट डेट है ये है 14, तो यहाँ पे 15 हो रखा है, तो मैं इसे 14 कर देता हूँ। सी बटन से मैं इसकी चेंजेस कर रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप। अब बात आती है डे की, तो यहाँ पे एस यू लिखा है यानी संडे। करंट मेरा संडे ही है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। सी बटन से आपने देखिए वन बाय वन यहाँ पे संडे आ गया। अब ये सारी सेटिंग डन हो गई है, तो आपने बी बटन यानी मोड बटन से बाहर आ जाना है। ये सेटिंग्स लॉक हो गई, आप इसे चेंज नहीं कर सकते। ये देखिए कोई चेंजेस नहीं है। अब आप सिंगल बटन एक प्रेस करेंगे तो स्टॉप वॉच आ गई। सी बटन से स्टॉप वॉच को स्टार्ट करना है।
सी बटन से ही स्टॉप वॉच स्टॉप हो गई। जैसे ही आपकी एक्टिविटीज़ कंप्लीट हुई, ये स्टॉप वॉच स्टॉप हो गई। यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है कितने सेकंड्स, कितने मिली सेकंड्स लगे हैं। इसके बाद आपने यहाँ से रीसेट कर लेना है। डी बटन से आपने रीसेट कर देना है और बी बटन से आपने सेटिंग से बाहर आ जाना है। बी बटन के माध्यम से दो बार प्रेस करेंगे, अलार्म मोड आ जाएगा। अलार्म मोड को चेंजेस करने के लिए आपने सबसे पहले एक बार डी बटन को प्रेस करना है। यहाँ देख सकते हैं आप आवर्स ब्लिंक हो रहे हैं। जैसे आपने सुबह का पाँच बजे का लगाना है या पाँच दस का लगाना है, तो यह मैंने पाँच कर दिया। डी बटन से मैं नेक्स्ट स्टेप पे चला गया। सी बटन से मैं इसे पाँच दस कर देता हूँ। यहाँ से मैंने सेटिंग्स पाँच दस की कर दी है और यहाँ से हम बाहर आ गए हैं। अब बात आती है अलार्म को ऑफ करने की। बाकी वॉचेस में क्या था कि ये सी और डी बटन को कंटिन्यूसली प्रेस करने पे अलार्म ऑन ऑफ हो जाता था, यहाँ पे नहीं होता। अब इसमें क्या करना है, आपने बी बटन से अलार्म सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पे आपके सामने अलार्म का साइन आ रहा है। ये सी बटन को आपने एक बार प्रेस करेंगे तो आप ये कॉन्टिन्यूस अलार्म मोड में शिफ्ट हो जाएंगे। उसके बाद एक बार फिर से प्रेस करेंगे, अलार्म प्लस चाइम्स में शिफ्ट हो गया और एक बार फिर से प्रेस करने से अलार्म ऑफ हो गया। ये देखिए यहाँ पे अब अलार्म ऑफ हो गया। तो हम अलार्म को ऑफ करने का प्रोसेस प्रोसेस जो है वो यही है। अब आपकी टाइम कॉन्फ़िगरेशन डन हो चुकी है और अगर आपको किसी तरह का कोई इशू आता है तो आप मुझसे जान सकते हैं। बात आती है स्ट्रैप्स की, तो स्ट्रैप की वारंटी नहीं होती, तो इसलिए आपने इस स्ट्रैप को ना ऐसे नहीं करना। कौन जब आप वियर करते हैं, वियर कीजिए ऐसे, नॉर्मल वियर कीजिए। नॉर्मल वियर करने के बाद अगर आपको उतार के रखना है, ऐसे उतार के रखिए, ऐसे नहीं रखना। ऐसे रखेंगे आप उसके ऊपर जोर डालेंगे तो यहाँ से जो लॉक होता है ये टूट जाता है और उसके बाद ये प्लास्टिक का केस होता है, तो आपके केस की तो वारंटी आती नहीं है। तो आप अपनी वॉच की खुद ही ध्यान रखेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।